जय श्री राम। बहुत बहुत स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर से अपने YouTube channel पर। हमारा आज का ये वीडियो रहने वाला है मकर राशि वालों के लिए, यानी चंद्र राशि पर आधारित गोचर। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आगामी तीन महीने जुलाई, अगस्त और सितंबर के महीने मकर राशि वालों के लिए कैसे हैं। यानी कुंडली में चंद्रमा दस नंबर में बैठा हुआ है या आपका बोलता नाम मकर राशि के आधार पर है, तो यह वीडियो आपके लिए, क्योंकि जीवन में हर व्यक्ति योजना बनाकर चलता है, उसकी वो योजना कितनी ज़्यादा कारगर साबित होती हैं, कब उसको क्या ध्यान रखना चाहिए, और योजनाएं हमेशा आने वाले समय के लिए कारगर होती हैं। आने वाले समय के लिए व्यक्ति योजना बनाता है कि मुझे कब क्या करना है। इस वीडियो में हम लगभग सूर्य से लेके केतु तक सभी नौ ग्रहों का विचरण आने वाले तीन महीने में कैसा रहेगा, उसका आपके जीवन में सभी मुख्य पहलू, शिक्षा, विवाह, संतान, प्रोफेशनल लाइफ, पैसा, व्यापार, नौकरी, प्रमोशन, तरक्की, आने वाली परेशानियां, दुविधाएं, उन सब के बारे में हम विस्तृत रूप से आपको यहाँ जानकारी देने की कोशिश करेंगे। इसलिए वीडियो को बहुत ध्यान से सुने, क्योंकि हम हर ग्रह को यहाँ समझाने का प्रयास करेंगे। पहले हम ग्रह को समझाएंगे, उसको समझेंगे, तभी हम उसका फल बता पाएंगे आपको। मेरे बहुत से भाई बहन ज्योतिष प्रेमी जो बहुत ज़्यादा बिलीव रखते हैं ज्योतिष में और ज्योतिष को सीख भी रहे हैं, उनके कमेंट्स भी मुझे पढ़ने के लिए मिलते हैं। उनको काफ़ी अच्छा लगता है कि आप जिस तरीके से बता रहे हैं वह हमारे लिए एक बहुत सरल स्थिति है। तो जितना ज़्यादा सरल मुझसे हो सकता है मैं उसी हिसाब से बताने की प्रयास करूँगा। मकर राशि के जो मालिक हैं वो शनिदेव हैं, और शनिदेव उनतीस अप्रैल 2022 को राशि परिवर्तन किया, मकर से कुंभ में गए और वापस कुंभ से मकर में आ गए 12 जुलाई 2022 को। यानी इस बार जो शनिदेव हैं वो वापस तो आए हैं, लेकिन वो वक्री होकर वापस आए हैं। यानी ग्रह पहले यहाँ थे, यहाँ से ये यहाँ पर पहुँच गए। इस बार शनि पहले के मुकाबले थोड़े से प्रबल होकर आए हैं, क्योंकि शनि मकर के अंदर आ गए, वक्री होकर आए हैं। वक्री ग्रह चेष्टा बल से भरपूर होता है और राशि में चला हुआ स्वग्रही शनि फिर से शश नामक योग के साथ चलेगा। यानी शनि को मैं यहाँ कोई खराब नहीं कहता, ये शनि वक्री है तो शक्त हो गया और अधिक शक्तिशाली हो गया, इस प्लैनेट्स की रिजल्ट देने की क्षमता बढ़ गई। अभी भी आप साढ़े साती के दूसरे फेस में ही चल रहे हैं और साढ़े साती का दूसरा फेस यानी चंद्रमा के एग्जैक्ट ऊपर शनि जब आए तो तनाव देता है। ये मैंने बहुत एक्सपीरियंस में देखा है। व्यक्ति कहते हैं जी साढ़े साती का जब सेकंड फेस आता है तो आपके चंद्रमा यानी आपके मन के एग्जैक्ट ऊपर आते हैं शनि, लेकिन शनि यहाँ प्रबल हैं, यहाँ मजबूत है। शनि की ये स्थिति जुलाई, अगस्त और सितंबर के महीने में सेम रहेगी, इसमें कोई भी संदेह नहीं है। यानी शनि की प्रबलता अपनी जगह है। इसको अन्य ग्रह प्रभावित करेंगे जो इसके साथ युति बनाएंगे या जो इसके साथ दृष्टि देंगे। यानी शनि के बारे में बात करें तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, शनिदेव अपना यहाँ पूर्ण तरीके से रिजल्ट देने में सक्षम है, क्योंकि राशि का मालिक राशि में चले नुकसान नहीं करता, ऐसा बहुत बार देखा गया। आपको दशा ही खराब चल रही है तो बात अलग है, लेकिन आप अगर यहाँ शनि के साढ़े साती को दोष दे रहे हैं तो ये आपकी गलतफहमी है। आइए बात करता हूँ बृहस्पति की। बृहस्पति भी यहाँ स्वयं राशि के हैं, लेकिन ये बृहस्पति शनि के नक्षत्र में यानी उत्तरा भाद्रपद नक्षत्र में ट्रांजिट करेंगे लंबे समय तक। जुलाई, अगस्त और सितंबर के महीने में शनिदेव के नक्षत्र में बृहस्पति का ट्रांजिट होगा। ये शनिदेव आपकी राशि के मालिक, ये शनिदेव आपके धन के मालिक और बृहस्पति स्वयं धन के कारक भी हुए। तो धन के कारक का धन के स्वामी शनि के नक्षत्र में ट्रांजिट होना अच्छा है। यहाँ से बैठकर बृहस्पति की दृष्टि भाग्य और लाभ भाव पर पड़ रही है, इसका मतलब है कि बृहस्पति यहाँ धनदायक सिद्ध हैं। शनि से दृष्टि भी हैं बृहस्पति। एक तरफ बृहस्पति शनि के नक्षत्र में हैं, दूसरी तरफ वो शनि से दृष्ट हैं, इसलिए ये बृहस्पति सारी की सारी भाषाएं शनि की बोलेंगे, क्योंकि बृहस्पति यहाँ सिर्फ अपनी राशि में है, लेकिन शनि के नक्षत्र में शनि के द्वारा दृष्ट हैं और शनि तो आपकी राशि के मालिक भी हैं। जहाँ बृहस्पति का संबंध भाग्य और लाभ स्थान से बनता है, तो शनि का संबंध कर्म स्थान पर दृष्टि देने से बन रहा है। इसका मतलब बृहस्पति हो या शनि हो, ये दोनों ही आपके फेवर में चलते दिखाई दे रहे हैं, इसमें कोई भी संदेह नहीं है। आइए बात करता हूं मैं आपसे योग कारक शुक्र के बारे में कि योग कारक शुक्र यानी एक ऐसा ग्रह है जो केंद्र और त्रिकोण दोनों के फल देता हो। कहते हैं जिन जिन कुंडलियों में जिन राशियों के लिए ग्रह योग कारक होते हैं और वो प्रबल हो रहे हों, तो ऐसा ग्रह अकेला ही आपको राइज कराने में सक्षम होता है। ऐसा हम शुक्र से देखते हैं। जब हम शुक्र की बात करते हैं तो 18 जून को शुक्र का राशि परिवर्तन हुआ और शुक्र पहुंचे पंचम भाव में। पंचमेश शुक्र का पंचम भाव में जाना पंचम भाव को मजबूती देता है।
यदि हम यहाँ शुक्र के बारे में प्रबल रूप से बात करें तो 18 जून से 13 जुलाई तक, ध्यान दीजिएगा, 18 जून से 13 जुलाई तक शुक्र पंचमेश होके पंचम भाव में रहेंगे। पंचमेश का पंचम में जाना शिक्षा, विद्या, बुद्धि, संतान के लिए अच्छा माना जाता है, क्योंकि ये आपके लिए दशमेश भी है, इसलिए कार्य क्षेत्र के लिए अच्छा है। नौकरी हो, व्यापार हो, आप किसी कार्य क्षेत्र के लिए जो भी प्रयास कर रहे हैं उनके लिए ये कॉम्बिनेशन अच्छा हुआ, क्योंकि ग्रह का मालिक स्वामी अपनी ही राशि में चल रहा है। अब 18 जून से लेके 13 जुलाई तक शुक्र का जो गोचर है वो वृषभ राशि में है और यहाँ से बैठकर ये एकादश भाव पे दृष्टि डालते हैं, यानी एक तो योग कारक पंचमेश पंचम में और धन भाव से संबंध, यानी अवश्य ही यह ग्रह चाहे शिक्षा हो, चाहे व्यापार हो, चाहे नौकरी, उसमें सफलता देगा। ऐसे समय में यदि शुक्र से संबंधित दशांतर प्रत्यंतर भी आपको होती है तो वह आपके लिए ज़्यादा कारगर होती है, आपके लिए ज़्यादा सफलता देने वाली देखी जाती है। अब यही शुक्र जो है तेरह जुलाई से 6 अगस्त तक मिथुन में आएंगे। मिथुन राशि अपने मित्र की राशि है, योग कारक का छठे घर में जाना कोई बड़ा नुकसान नहीं दर्शाता। शुक्र की यह स्थिति अपने आप में प्रबल है। शुक्र यहाँ अपने मित्र की राशि में बैठकर खुश हैं, छठे घर में जा रहे हैं, कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में सफलता दिलाते हैं, कंपटीशन को क्रैक करते हैं, इंटरव्यू क्लियर हो जाता है। उसमें आप शुक्र की जो स्थितियां हैं वो अपने आप में छठे में है और उसके बाद फिर शुक्र आ जाएंगे कर्क राशि में केंद्र में, यानी पहले ग्रह स्वग्रही था, फिर यह मित्र की राशि में गया और अब योग कारक शुक्र का जो गिनती है, जो ट्रांजिट है, वो कर्क राशि में हो जाएगी। कर्क राशि में देखेंगे तो 6 अगस्त से लेकर 31 अगस्त तक शुक्र कर्क राशि में रहेंगे। ये अपने आप में एक राजयोग ही है, यानी फिर से लगातार शुक्र ग्रह अपने राजयोगों को फल देने में सक्षम है। ये कहीं से कहीं तक दूषित नहीं है, पीड़ित नहीं है। यहाँ खास तौर पे बात एक है कि अगर आपको शुक्र से संबंधित दशांतर प्रत्यंतर है तो समझ लीजिएगा ये गोचर भी आपको पूर्ण ही रिजल्ट देने वाला है। बाद में शुक्र का योग कारक का ट्रांजिट जब सिंह राशि में होगा, ये समय होगा 31 अगस्त से 24 सितंबर के बीच। ये समय थोड़ा सा टिपिकल होगा। पंचमेश का अष्टम में जाना शिक्षा, विद्या, बुद्धि के लिए अच्छा होता है, लेकिन संतान के साथ संबंधों के लिए अच्छा नहीं होता। ऐसे में संतान कंसीव होने में प्रॉब्लम होती है, या ऐसे में डिलीवरी होने वाली हो तो वो सिजेरियन हो जाती है। वहीं दशमेश का अष्टम में जाना ups and down in career के लिए जाना जाता है कि प्रोफेशन का मालिक अगर अष्टम भाव में जाएगा तो व्यवसायिक जीवन में उतार चढ़ाव देगा। उस दौरान थोड़ा सा आपको यहाँ सक्रिय रहना होगा, थोड़ा सावधान रह के चलना होगा। बाकी शुक्र का ट्रांजिट पूरे अगर देखा जाए तो जुलाई में और अगस्त में बेहतर है, सितंबर के महीने में थोड़ा सा टिपिकल यह यहाँ दिखाई दे रहा है।
आइए अब मैं बात करता हूं बुध के बारे में, क्योंकि बुध आपकी लिए छठे और भाग्य स्थान का मालिक है, यानी भाग्य स्थान का भी अपने आप में बहुत बड़ा अहम रोल है कि भाग्य मेरा प्रबल है या नहीं, इस महीने मेरे भाग्य की स्थिति कैसी है, आने वाले समय में मेरा भाग्य कैसा रहेगा, आने वाले तीन महीने में मेरे भाग्येश बुध क्या मुझे सहयोग करेंगे या नहीं। उसके लिए सबसे पहले 2 जुलाई से 16 जुलाई तक बुध अपनी ही राशि में रहेंगे। ये छठे का मालिक छठे घर में है और इसको कुछ समय के लिए शुक्र भी ज्वाइन कर रहे हैं, जैसा कि मैंने यहाँ लिखा हुआ है, शुक्र बुध की युति बनेगी। शुक्र बुध की युति इंटेलिजेंसी के लिए, समझदारी के लिए, बुद्धिमानी के लिए अच्छी है। ऐसे वो लोग जो शिक्षार्थी हैं, शिक्षा करते हैं, बुद्धिमानी का काम करते हैं, एजुकेशन कर रहे हैं, कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की सफलता के लिए प्रयास कर रहे हैं, आपके लिए बड़ा बेहतर समय होगा ये वाला कि बुध की युति और शुक्र की युति बहुत अच्छी बनती दिखाई देगी। आप अपने प्रयास सफल रखें, आपको सफलता मिलेगी, क्योंकि 16 जुलाई से 31 जुलाई तक बुध कर्क राशि में आएंगे। अब आपके भाग्य का मालिक केंद्र में ट्रांजिट करेगा कि पिछले समय में जो मेहनत हुई है ना, उस मेहनत का आपको फ़ायदा मिलेगा, उस मेहनत का आपको लाभ मिलेगा, क्योंकि जब बुध का ट्रांजिट यहाँ होगा, शुक्र का ट्रांजिट यहाँ होगा, तो बृहस्पति की दृष्टि भी इस पर होगी, यानी बृहस्पति इनके फलों में वृद्धि करेंगे। शनि लगातार कर्म कराते रहेंगे, शनि लगातार मेहनत कराते रहेंगे। यानी भाग्येश की प्रबलता है कि कर्क राशि में भाग्येश ज़्यादा फल देंगे आपको, क्योंकि ये यहाँ त्रिकोण के मालिक होकर केंद्र में चलकर शुक्र के साथ, जो कि योग कारक शुक्र है, उसके साथ योग बनाएंगे। भले ही कुछ समय के लिए सूर्य की स्थिति यहाँ रहेगी, 16 जुलाई से 16 अगस्त वो अष्टमेश होके प्रॉब्लम देंगे, लेकिन प्रॉब्लम होगी कहाँ? सेवन्थ हाउस में। थोड़ा बहुत पति पत्नी के बीच वैचारिक मतभेद, बस इससे ज़्यादा कुछ नहीं। वैवाहिक जीवन की संभावना को बढ़ाने के लिए, विवाह कराने के लिए, विवाह के सुख देने के लिए यह समय उत्तम है। अब जिस प्रकार से आपका भाग्येश शुक्र पहुंच गए थे, सॉरी योग कारक शुक्र पहुंच गए थे अष्टम भाव में, अब बुध जो है 31 जुलाई से 20 अगस्त तक सिंह राशि में रहेंगे। ये समय कुछ टिपिकल होगा। इस दौरान आपके द्वारा किए गए प्रयासों की सफलता आपको नहीं मिल पाएगी, टफ हो जाएगा। लेकिन शास्त्र ये कहता है कि अष्टम का बुध राशि से अष्टम में बुध अगर ट्रांजिट करे तो ये धनदायक माना जाता है, क्योंकि यहाँ से बैठकर ये शुभ ग्रह होने के नाते आपके धन भाव पर दृष्टि देता है। इसका मतलब ये कॉम्बिनेशन धनदायक साबित हुआ है। इस कॉम्बिनेशन से धन मिलेगा, क्योंकि कुछ समय के लिए छठे का मालिक अष्टम में विपरीत राजयोग के साथ चलेगा। इसका मतलब है ये विपरीत राजयोग की तरह फल देगा।
और ये भाग्येश का अष्टम में जाना भी यह दर्शाता है कि भाग्येश भले अष्टम में गया हो, ये भाग्येश का नुकसान है, अष्टम भाव का नुकसान नहीं है। इसका मतलब है कि ये प्लेनेट आपकी दुविधा, आपकी परेशानी को दूर करेगा। जब आप फंस जाएंगे तो ये विपरीत राजयोग के कारण आपको उन विषम परिस्थितियों से निकाल कर लाएगा, चाहे वो जीवन का कोई सा भी क्षेत्र हो। फिर होंगे बुध उच्च के, और बुध उच्च के होकर सूर्य के साथ नवम भाव में बुध आदित्य योग बनाएंगे। ये समय होगा 20 अगस्त से लेके, सॉरी, 20 अगस्त से लेके सितंबर तक के बीच में। कहाँ होगा? बुध कन्या राशि में होंगे। उच्च के होंगे, भाग्येश का भाग्य स्थान में जाना, स्वराशि का होना, उच्च का होना और मूल त्रिकोण का होना, ये दर्शा रहा है कि भैया ये कॉम्बिनेशन आपके लिए प्रबल। यानी यहाँ भी बुध बेहतर, यहाँ बुध बेहतर, यहाँ कुछ चिंता देंगे और यहाँ आपके लिए अच्छी खासी स्थितियों में बनते दिखाई देंगे, क्योंकि 10 सितंबर से लेकर 2 अक्टूबर तक बुध वक्री भी रहेंगे, लेकिन वो वक्री होना उनका इसी भाव में रहेगा, इसलिए किसी भी प्रकार की समस्या आपके लिए नहीं है। यानी बुध सिर्फ यहाँ चिंता दिखाएगा, सूर्य सिर्फ, शुक्र सिर्फ यहाँ चिंता दिखाएगा, बाकी अन्य जगहों पर ये कॉम्बिनेशंस प्रबल हैं। ऐसे समय में शुक्र बुध से संबंधित प्रत्यंतर दशाएं ज़्यादा फलितकारी होती हैं, क्योंकि थोड़े समय का गोच जो गोचर है वो प्रत्यंतर दशा पर ज़्यादा फॉलो करता है। बहुत बार देखा गया है कि प्रत्यंतर दशा का प्रयोग कब करें, जब आपके पास छोटे-छोटे प्लेनेट का ट्रांजिट हो, बुध का, शुक्र का, मंगल का, चंद्रमा का, इनका, क्योंकि ये थोड़े-थोड़े समय में राशि परिवर्तन करते हैं। तो भाग्य की बात करी, कर्म की बात करी, प्रोफेशनल लाइफ की बात करी, शिक्षा की बात की। शुक्र ने प्रोफेशनल लाइफ को लगातार मजबूत बनाया आने वाले समय में। अब बात करेंगे शनि और बृहस्पति की भी बात कर चुके हैं हम, अब हम बात करेंगे मंगल की। क्यों हमारे लिए मंगल उपयोगी है कि चौथे घर का मालिक मंगल, चौथा घर भूमि, जमीन, जायदाद, सुख, साधन, प्रॉपर्टी, जनता, समाज। तो मंगल एकादशेश यानी लाभ भी है कि भाई मैं जो काम कर रहा हूं उसका मुझे फ़ायदा कब मिलेगा, वो लाभ के अवसर मेरे लिए कैसे रहेंगे। तो उसके लिए सबसे पहले अगर हम देखें पूरे जुलाई के महीने में और पूरे अगस्त के महीने में अगर मंगल को देखें तो 27 जून से 10 अगस्त तक मंगल स्वराशि के होकर राशि से चौथे घर में रोचक नामक योग बना के चलेंगे। Fourth lord in fourth house भूमि, जमीन, जायदाद, प्रॉपर्टी के कार्यों में फ़ायदा देता है, पोजीशन देता है, मकान के अंदर एंट्री देता है, सुख साधन को बढ़ोतरी देता है। घर के अंदर सुख साधनों का बढ़ना, किसी वाहन का खरीदना, किसी प्लॉट का खरीदना, किसी प्रॉपर्टी का खरीदना फ़ायदे में होता है। ऐसे में वो लोग जो कंस्ट्रक्शन से संबंधित काम करते हैं, इंटीरियर डेकोरेशन का काम करते हैं, घर की साज सज्जा से संबंधित काम करते हैं, उनके लिए ये कॉम्बिनेशन प्रबल है। जब मंगल राहु के साथ होता है तो इसको कहते हैं अंगारक दोष। अंगारक दोष का मतलब है कि मन का भाव है चौथा, जब उस पर मंगल राहु एक साथ हों तो क्रोध झुंझलाहट से बचें, इमीडिएट एक्शन लेने से बचें, जल्दबाजी से बचें। अदरवाइज ये मंगल आपके लिए प्रबल है। ये मंगल यहाँ पर आप देखिएगा कि लगभग लगभग 27 जून से 10 अगस्त तक मेष राशि में रहेंगे। यहाँ से बैठ के ये आपके कर्म भाव और एकादश भाव यानी अपने ही भाव पर दृष्टि देंगे, यानी लाभ के अवसर देना, कर्म कराना, प्रॉपर्टी का लाभ देना मंगल के हाथ में है। ये मंगल 10 अगस्त से 15 अक्टूबर तक रहेंगे वृषभ राशि में। पहली बात, केंद्र का स्वामी त्रिकोण में आए तो राजयोग है, यानी यहां भी लगातार मंगल के फलों में ही वृद्धि हो रही है। अब ये मंगल पूर्ण रूप से, पहले तो केंद्र का मालिक त्रिकोण में आया तो ये राजयोग हुआ, और फिर ये पूर्ण रूप से यहां से बैठकर एकादश भाव पर दृष्टि देगा, यानी लाभ को लाना मंगल की जिम्मेदारी बनेगी। कुछ भी करेगा, कैसे भी करेगा, लेकिन लाभ के अवसर देगा। लेकिन जब मंगल यहाँ होंगे तो उस दौरान शुक्र बुध का ट्रांजिट यहाँ चल रहा होगा, मंगल की चौथी दृष्टि यहाँ पड़ रही होगी। ये थोड़ी सी दुविधा में डालने वाली होगी, ये कॉम्बिनेशन थोड़ा सा लाभ को रोकने वाला होगा। लेकिन प्लेनेट की पोजीशन अगर आप देखें तो इन आने वाले तीन महीनों के अंदर शनि प्रबल, बृहस्पति शनि के नक्षत्र में, मंगल केंद्र त्रिकोणों में गोचर करेंगे, योग कारक शुक्र अपने मित्र और त्रिकोणों में गोचर करेगा। यानी प्रॉब्लम कहाँ आएगी ज़्यादा, अगर मैं देखूं तो सितंबर का महीना थोड़ा टफ हो सकता है आपके लिए। अदरवाइज गोचर की जो स्थितियां हैं वो जुलाई अगस्त के महीने में आपके फेवर में हैं। सितंबर का महीना थोड़ा सा टिपिकल होगा और आधे सितंबर के बाद आपकी स्थितियां बेहतर हो जाएंगी, क्योंकि शुक्र का और बुध का दोनों का ट्रांजिट यहाँ से निकल जाएगा। क्योंकि यहाँ पर शुक्र लगभग 20-22 सितंबर तक रहने वाले हैं, बुध उससे पहले ट्रांजिट करके निकल जाएंगे, फिर भाग्येश भाग्य स्थान में आएंगे। तो सिर्फ वही एक समय होगा या थोड़ी सी कमजोरी दिखाएगा, अदरवाइज बाकी सभी समय कार्य क्षेत्र में लगातार प्रसिद्धि, लगातार काम के अंदर योजनाओं से फ़ायदा दिलाना, काम के अंदर कोई रुकावट नहीं आएगी, काम धीरे धीरे चलता रहेगा। चाहे आपकी शिक्षा हो, चाहे आपका वैवाहिक जीवन हो, चाहे आपका भाग्य हो, चाहे आपकी प्रोफेशनल लाइफ हो, चाहे आपका सोर्स ऑफ इनकम हो, चाहे आपका लाभ हो, ये सब पोजीशंस लगातार ग्रहों के द्वारा आपको दी जाएंगी। तो आना वाले जुलाई, अगस्त और सितंबर के जो महीने हैं ये कैसे होंगे मकर राशि वालों के लिए, उसको मैंने डीपली समझाने का प्रयास किया। जिस ग्रह के बारे में भी मैंने आपको शुभ और अशुभ स्थितियां बताई हैं, ये जब ज़्यादा कारगर हो जाती हैं जब इनसे संबंधित प्रत्यंतर या अंतर्दशाएं चल रही हों, अन्यथा गोचर आपके फेवर में है। इस गोचर का पूर्ण फल पाने के लिए आप अपनी कुंडली में उन ग्रहों के गोचर को अपनी राशि से देख सकते हैं कि भाई मेरी राशि से कौन से गोचर कहाँ बताए, उनका मेरे जीवन में क्या असर होने वाला है। तो ये था मेरा आज का विषय कि कैसा होगा जुलाई, अगस्त, सितंबर का महीना मकर राशि वालों के लिए। फिर से नए विषय के साथ आपके सामने हाजिर होऊंगा मैं, तब तक के लिए बने रहिएगा मेरे साथ। जय श्री राम।